इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इंडिया के बेहतरीन पहाडी इलाके तो जानने के लिए बने रहे इस वीडियो के अंध तक शिमला शिमला जोकी हिमाचल परदेश की राजधानी है ये अंग्रेजों के राज में इंडिया की गर्मियों की राजधानी हुआ करती थी सर्दियों की राजधानी उस वक्त कोलकत्ता थी शिमला में आपको एहतिहासिक इमारते और रेलवे देखने को मिलेगी आप शिमला में क्राइस्ट चर्च देख सकते हैं जो कि नोर्थ इंडिया का दूसरा सबसे पुराना चर्च है मेरट के सैंड जोन चर्च के बाद शिमला का ये चर्च 1857 से है शिमला में आपको राष्टपती निवास जो की वाइस रेगल लॉंच के नाम से भी जाना जाता है जरूर देखना चाहिए ये 1880 में बनना शुरू हुआ था और 1888 तक बना दिया गया था इनके अलावा शिमला में और भी जंगाएं घूमने के लिए जो की इसे मशूर हिली स्टेशन बनाती है मसूरी मसूरी उत्राखंड में है और ये देरदून से एक गंटे की दूरी पर है ये नोर्थ इंडिया का सबसे पसंदीदा पहाड़ी इलाका है मसूरी को टूरिस्ट जादतर इसलिए भी पसंद करते हैं क्योंकि यहाँ पर सबसे जादर फैसलिटीज मिलती है अगर आपको घुरसवारी करना पसंद है तो आप लाल तिबबा पर जा सकते हैं अगर आपको पानी का जहरना देखना है तो आप केमटी फॉल जा सकते हैं गन हिल के लिए आप केबल कार ले सकते हैं मसूरी में आप पैरेगलाइडिंग भी कर सकते हैं और ऐसी काफी जंग है मसूरी में गूमने के लिए नैनिताल नैनिताल उत्रकंड के कुमाओ इलाके का शहर है नैनिताल में देखने के लिए काफी जंगा है जैसे कि नैनिताल की जील नैना देवी मंदिर नैना चोटी मुक्तेशवर मंदिर केव गालडन और नैनिताल रूपवे आजादी से पहले जब अंग्रेज हमारे देश में थे त अपने परिवार के साथ रहने आते थे अगर आपको किताबे पढ़ने का शोख है तो आपको नैनिताल जरूर जाना चाहिए क्योंकि वहाँ पर काफी अच्छी लाइब्रेडी है जैसे कि दुर्गा लाल शाहा पब्लिक लाइब्रेडी जो कि 1934 में बनाई गई थी मनाली मनाली हिमाचल परदेश का वो कस्बा है जो कि हिमालिये के पिछली तरफ है और ये कुल्लू घाटी पर है यहाँ का तापमान 4 डिगरी सेलसियस से लेके 26 डिगरी सेलसियस तक रहता है अगर आप गर्णियों में मनाली जाएंगे तो आपको वहाँ का तापमान 10 के बीच मिलेगा मनाली में घूमने के लिए म्यूजियम ओफ हिमाचल कल्चर एंड फॉक आर्ट तिबबती मॉनिस्ट्री कलब हाउस और नहरू कुंद जैसी जंगा है श्री नगर जम्मु कश्मीर की गर्मियों की राजधानी है और सरदियों की राजधानी जम्मु है श्री नगर को जीलों और बागों की जमीन भी कह जाता है क्योंकि यह अपनी जील और बागों से मशूर है आपको जीलों में हाउस बोड भी मिलेगी आपको श्रीनगर के बागों में मुगलाई असर नजर आएगा क्योंकि श्रीनगर के काफी बाग मुगलों नहीं बनवाई थे और एशिया का सबसे वड़ा तुलिब गाल्डन श्रीनगर में है अगर आप गॉल्फ के शोकीन है तो आपको श्रीनगर जरूर जाना चाहिए क्योंकि वहाँ पर काफी गॉल्फ कोर्स है इन पांच बेहतरीन हिली स्टेशन पर आप कौन सी जंगा गए है या कौन सी जंगा जाने के लिए सोच रहे हैं हमें जरूर बताइए